हेलो मेरे प्यारे साथियों, PRAVEEN STUDY CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम लोग जो साइंस का सीरीज चल रहे हैं, बीपीएससी अड़सठवीं बीपीएससी और बीएसएससी सीजीएल को मद्देनज़र में रखते हुए जो एक साइंस का सीरीज चलाया जा रहा है, आज उसमें हम लोग एक अगले सीरीज का आगाज़ कर रहे हैं। और हमने पिछले वीडियोज में यूनिट एंड डायमेंशन के बारे में सीखा था और उस पर जितने भी तरह के सारे क्वेश्चन जो आज तक पूछे गए थे विभिन्न परीक्षाओं में, जैसे यूपी पीसीएस है, बिहार बीपीएससी है और भी है, जेपीएससी है और छत्तीसगढ़, ऐसे कर करके यूपीएससी, जितने भी सारे तरह के पीसीएस लेवल के एग्जामों में जो परीक्षाएं में प्रश्न पूछे गए थे उन सारे के बारे में डिटेल से हमने चर्चा किया था। आज हम लोग अगले सीरीज में प्रवेश किए हैं और इसमें जो है मापक और यंत्र के बारे में सबसे पहले हम लोग देखेंगे डिटेल से, और उसके बाद इसके बारे में जितने भी तरह के क्वेश्चन आज तक एग्जाम में पूछे गए हैं, मैक्सिमम प्रश्न को हम लोग अटेंड करने का प्रयास करेंगे। तो मेरे प्यारे साथियों, आप जो है साइंस एक निर्धारक सब्जेक्ट के रूप में बीपीएससी में साबित होता है। तीस नंबर का प्रश्न पूछे जाते हैं साइंस से, और जो आने वाले बीएसएससी सीजीएल थ्री है, जिसकी संभावित तिथि लगभग छब्बीस नवंबर को दिया गया है अपडेट, लेकिन अभी इसको कंफर्म नहीं किया गया है। तब तक हम लोग साइंस को ख़त्म करेंगे और मिडाइवल हिस्ट्री और मॉडर्न हिस्ट्री इन दोनों को भी हम लोग देखेंगे और बीच-बीच में ज्योग्राफी को भी लाएंगे। तो चलिए मेरे प्यारे साथियों, हम लोग शुरू करते हैं पहले प्रश्न से। पहला क्या है मापक और यंत्र में, तो यहाँ पर देख सकते हैं एकदम इजी इजी जो रिविजनेबल लेवल का है और जो खास करके ऐसे प्रश्न हैं जो कहीं ना कहीं एग्जाम में छूटते हैं, उन सारे के बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे। तो यहाँ पर दिया हुआ है, सबसे पहला प्रश्न है कि अल्टीमीटर, अल्टीमीटर से क्या मापते हैं? तो अल्टीमीटर से, अल्टीमीटर जो है ऊंचाई मापक यंत्र है जो मुख्यतः विमानों में प्रयोग होता है कि कितनी ऊंचाई पर जो है विमान उड़ रहा है, कितनी ऊंचाई पर जो है विमान उड़ रहा है, इसी के बारे में हम लोग अल्टीमीटर से वायुयानों की ऊंचाई जो है ज्ञात करते हैं। तो ये तो थे पहला कि अल्टीमीटर से क्या मापे जाते हैं। तो अल्टीमीटर से आपको क्या मापे जाएंगे, तो ये मापे जाएंगे ऊंचाई। आगे देखते हैं अगला प्रश्न, आप यहाँ आ जाइए महोदय। चलिए अब हो गया, थोड़ा सा आप सरक कर यहाँ आ जाइए।
या नहीं तो आप यहाँ रहिए और इनको यहाँ रखिए। चलिए अब हो गए। चलिए आगे देखते हैं अगला प्रश्न। अगला है ए मीटर। ए मीटर से क्या मापते हैं? तो मेरे प्यारे साथियों, ए मीटर से यहाँ पर दिया हुआ है, ए मीटर से मापा जाता है क्या? ए मीटर है और ए मीटर से विद्युत मापक, ए मीटर जो है विद्युत मापक यंत्र है। और ए मीटर को किसमें जोड़ा जाता है? ए मीटर वोल्ट मीटर होता है ना, वोल्ट मीटर को समांतर क्रम में और ए मीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है विद्युत परिपथ में। चलिए अगला देखते हैं, अगला प्रश्न है, अगला है कि एनीमोमीटर। बहुत ही जाना और प्यारा क्वेश्चन है, बहुत ही पहचाना क्वेश्चन है, हर एग्जाम में आपको ये देखने को मिलते हैं। तो एनीमोमीटर, एनीमोमीटर का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो एनीमोमीटर का प्रयोग हम लोग करते हैं वायु वेग मापी में। किसमें? वायु वेग मापी में एनीमोमीटर का। तो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इस तरह के क्वेश्चन आपको एग्जाम में नहीं छूटनी चाहिए। चलिए अगला है, कहता है एंटीनोमीटर। क्या? एंटीनोमीटर। एंटीनोमीटर से क्या मापते हैं? तो एंटीनोमीटर से मापा जाता है सौर मापक, सौर विकिरण मापक यंत्र जो है, क्या है? एंटीनोमीटर। एंटीनोमीटर है सौर विकिरण मापक यंत्र और इसी के माध्यम से सौर विकिरण को मापा जाता है एंटीनोमीटर के माध्यम से। अगला देखेंगे, अगला है एटमोमीटर। देखिए ये क्वेश्चन आपको बहुत सारे एग्जामों में देखने को मिलते हैं, लेकिन आपको याद नहीं होंगे, मुझे पूर्ण उम्मीद है। एटमोमीटर से क्या मापते हैं? तो बाष्पीकरण की दर को हम लोग एटमोमीटर से मापते हैं। क्या मापते हैं? बाष्पीकरण की दर। एटमोमीटर से बाष्पीकरण की दर को मापा जाता है, आप याद रखिए। और बाष्पीकरण की दर चाहे वो पेड़ पौधे में हो या आपके स्थल मंडल पर जो जल है और उसकी जो बाष्पीकरण होती है, उसी के, उसी को मापने के लिए एटमोमीटर का प्रयोग किया जाता है कि कितना दर से बाष्पीकरण हो रही है। जब तापमान बढ़ेगी तो बाष्पीकरण की दर बढ़ता है और तापमान जब घटती है तो बाष्पीकरण का दर भी घटता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं हम लोग। अगला क्या है? अगला है ऑडियोमीटर। बहुत ही ध्वनि विस्तारक यंत्र है और ध्वनि की तीव्रता की मापक यंत्र है कि कितना तीव्रता है इस ध्वनि की, इसकी माप की जाती है। हम हम लोग किससे माप करते हैं? तो ये माप करते हैं ऑडियोमीटर से। ये भी आपको याद रखना है, ऑडियोमीटर से ध्वनि की तीव्रता की माप की जाती है। चलिए देखते जाइए और इस पर जितने भी सारे प्रश्न बनेंगे आने वाले जो सेशन होंगे उस सेशन में हम लोग इस पर जितने सारे प्रश्न बनेंगे, अभी हम लोग इसके बारे में डिटेल्स एक एक प्रश्न के बारे में देख ले रहे हैं, एक एक मापक यंत्र के बारे में देख रहे हैं।
और उसके बाद इस पर जितने भी एग्जाम में पीसीएस लेवल के एग्जाम में पूछे गए उन सारे को हम लोग लागे, हम लाने का प्रयास करेंगे। चलिए आगे है कि बैरोग्राफ। तो बैरोग्राफ से क्या मापते हैं? तो बैरोग्राफ से हम लोग मापते हैं वायुमंडलीय दाब का निरंतर मापन, कंटिन्यूअस रिकॉर्डिंग करने का काम करने वाला यंत्र है कौन? बैरो, बैरोग्राफ। बैरोग्राफ, सॉरी बैरोमीटर बोला रहा था, बैरोग्राफ। तो बैरोग्राफ से क्या मापते हैं हम लोग? तो वायुमंडलीय दाब का निरंतर मापन करने वाला यंत्र है बैरोग्राफ, कंटिन्यूअस रिकॉर्डिंग किया जाता है इससे। चलिए कि कितना वायुमंडलीय दाब है और एक वायुमंडलीय दाब बराबर कितना होता है, आप कमेंट कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा कि एक वायुमंडलीय दाब बराबर कितना होता है, है ना। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला है बैरोग्राफ। बैरोग्राफ तो अभी हम लोग देखें बैरोग्राफ दो बार क्वेश्चन ये आ गया है, चलिए सॉरी। वायुमंडलीय दाब का निरंतर मापन कंटिन्यूअस रिकॉर्डिंग करने वाला यंत्र है कौन? तो बैरोग्राफ है, आप जरूर इसे याद रखिए। चलिए अगला है, अगला देखते हैं, कहता है बैरोमीटर। बैरोग्राफ से अभी हम लोग देखें कि बैरोग्राफ से वायुमंडलीय दाब का निरंतर मापन करने वाला यंत्र है बैरोग्राफ, और बैरोमीटर जो है वायुमंडलीय दाब मापी यंत्र है, ये भी है। और इसके माध्यम से भी हम लोग कंटिन्यूअस नहीं, जब चाहे, मतलब उससे तो बैरोग्राफ से कंटिन्यूअस हम लोग मापते थे, लेकिन बैरोमीटर की बात करेगा तो बैरोमीटर से हम लोग वायुमंडलीय दाब की माप, वायुमंडलीय दाब की माप करेंगे और जब चाहे तब कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है बोलोमीटर। बहुत ही इंपॉर्टेंट और जाना प्यारा question exam point of view से बहुत ही इलस्ट्रेट क्वेश्चन है, तो इसको आप जरूर याद रखिए बोलोमीटर को। और बोलोमीटर से क्या मापते हैं? तो बोलोमीटर से ऊष्मीय या विद्युत चुम्बकीय विकिरण संसूचक यंत्र है। बोलोमीटर जो है ऊष्मीय या विद्युत चुम्बकीय विकिरण संसूचक यंत्र है। तो इसी के माध्यम से हम लोग ऊष्मीय विकिरण को मापते हैं या विद्युत चुम्बकीय विकिरण को भी मापते हैं। किसके माध्यम से? तो बोलोमीटर के माध्यम से। चलिए अगला है, अगला देखते हैं। अगला है कैलिपर्स। कैलिपर्स के बारे में आप लोग जानते होंगे, और जो मेरे प्यारे साथी या तो वो जॉब में होंगे या टेक्निकल कोई जॉब में होंगे तो उनको कैलिपर्स ज़रूर देखने को मिलते होंगे। मतलब टेक्निकल बॉय को ही देखने को देखने को मिलता है, सिविल वाले को नहीं देखने को मिलता है। सिविल वाले के लिए थोड़ा सा टफ होता है। तो ये है कैलिपर्स, और कैलिपर्स से हम लोग जो है वस्तुओं के आंतरिक एवं बाह्य व्यास को मापते हैं। किसको? वस्तुओं के आंतरिक एवं बाह्य व्यास को। मतलब मान लेते हैं कि ए है, ए आपको कोई यंत्र है, गोलाकार है या किसी भी प्रकार का हो सकता है, व्यास तो गोलाकार में ही होता है ना।
तो इसका आंतरिक व्यास, इसके अंदर के पृष्ठ के आ, मतलब इसको कहें ऐसे हम लोग एक सर्कल बना लें और इसका ये जो है ये आंतरिक व्यास को मापने का प्रयोग कौन आ, मापने में प्रयोग कौन किया जाता है? तो आंतरिक व्यास को मापने के लिए कैलिपर्स का प्रयोग किया जाता है। और इसी को यदि बाहरी व्यास की बात करें, आउटर, यहाँ से देखिए ये आउटर सेल, ये आउटर है, तो इसको यदि मापने की बात करेगा तो भी हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? कैलिपर्स का। तो वस्तुओं के आंतरिक एवं बाह्य व्यास को मापने वाला यंत्र है कौन? कैलिपर्स है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है कैलोरीमीटर। कैलोरीमीटर क्या है, किस प्रकार के यंत्र है? तो यहाँ पर दिया गया है कैलोरी कैलोरीमीटर के बारे में। तो पदार्थ द्वारा अवशोषित या मुक्त की गई ऊष्मा की मात्रा को मापने वाला यंत्र है। कि कोई पदार्थ कोई पदार्थ कितनी ऊष्मा को अवशोषित कर रहा है या कितनी ऊष्मा को अवक्षेपित कर रहा है, ये इसको किससे मापते हैं, किसने कितनी ऊष्मा निकाल रहा है या कितनी ऊष्मा अवशोषित कर रहा है, इसकी मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग करते हैं हम लोग? तो इस करते इसका करते हैं हम लोग मापने के लिए कैलोरीमीटर का। और साधारणतः कैलोरीमीटर जो बनाया जाता है तांबे का बनाया जाता है, किसका? कॉपर का, मतलब तांबे का, सीव का। तो याद रखिएगा कैलोरीमीटर का प्रयोग किया जाता है पदार्थ द्वारा अवशोषित या मुक्त की गई ऊष्मा की मात्रा को मापने वाला यंत्र है और इसी में इसका प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला देखते हैं। आगे है आगे है कि कार्डियोग्राफ, बहुत ही very important question, very very important question है। और कार्डियोग्राफ जो है जिन व्यक्तियों के आसपास यदि किसी व्यक्ति को हृदय रोग हो गया हो तो उनकी जो धड़कन, स्टेथोस्कोप से भी धड़कन की माप करते हैं, लेकिन कार्डियोग्राफ, कार्डियोग्राफ से भी हम लोग हृदय गति को रिकॉर्ड करने वाला ये जो है उपकरण है, हृदय गति को रिकॉर्ड करता है कौन? कार्डियोग्राफ। और कार्डियोग्राफ हृदय रोगों से संबंधित जो व्यक्ति होते हैं उन्हीं के शरीर में इसका प्रयोग किया जाता है, है ना। तो कार्डियोग्राफ से हृदय गति को रिकॉर्ड किया जाता है, किसका? हृदय गति का। और हम लोग जानते हैं कि जो एक स्वस्थ व्यक्ति है, जो एक स्वस्थ व्यक्ति है उनके शरीर के हृदय का धड़कन जो है प्रति मिनट, मतलब बहत्तर बार, यदि बहत्तर बार प्रति मिनट आपके ए, किसी भी व्यक्ति के शरीर का धड़कन है, हृदय का धड़कन है, तो मानिए कि वो पूर्णतः स्वस्थ व्यक्ति है और उसके हृदय में किसी प्रकार की कोई जो है द्वेष नहीं है, कोई <clears throat> कोई दोष नहीं है, दोषपूर्ण हृदय है तो बहत्तर बार आप माप सकते हैं, नाड़ी स्पंदन की दर से भी माप सकते हैं। तो कार्डियोग्राफ का प्रयोग कहाँ किया जाता है, हम लोग देखें अभी कि हृदय गति को रिकॉर्ड करने वाला उपकरण है कौन, कार्डियोग्राफ। अगला देखते हैं, अगला है क्रोनोमीटर। तो क्रोनोमीटर से क्या मापते हैं, तो ये जो है नाविकों द्वारा प्रयोग किया जाता है इसका, क्रोनोमीटर का। और क्रोनोमीटर जो है जब नाविक समुद्र में या नदी में अपने जलयान को ले जाते हैं तो वहाँ पर इसके समय में वायुमंडलीय दाब जो है, आर्द्रता है, तापमान है, इस सभी के कारण जो है समय को सही जो है मापता है, मतलब कोई परिवर्तन नहीं होने देता है। तो क्रोनोमीटर ही उनके पास होता है कि कितना समय हो रहा है इसके मापने के लिए। मतलब यहाँ पर दिया हुआ है आपको कि क्रो, क्रोनोमीटर का प्रयोग जो किया जाता है समय का पूर्ण परिशुद्धता के साथ मापन करने वाली घड़ी, जिसका प्रयोग जो है मुख्यतः नाविकों द्वारा समुद्र में किया जाता है। जब कोई जलयान जो है समुद्र में यात्रा करता है तो वहाँ पर समय मापने के लिए क्रोनोमीटर का ही प्रयोग किया जाता है, ताकि सही सही समय पता चल सके कितना समय हो रहा है, तो क्रोनोमीटर जरूर ले जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं, आखिर क्रोनोमीटर को ही क्यों ले जाते हैं। तो अभी हम लोग चर्चा किए कि क्रोनोमीटर जो है, इस पर क्रोनोमीटर पर न तो वायुमंडलीय दाब का कोई इफेक्ट पड़ता है, न आर्द्रता पर इफेक्ट पड़ता है, न तापमान पर इफेक्ट पड़ता है। चूँकि वायुमंडल समुद्र में जब कोई जलयान चलता है तो वहाँ पर आर्द्रता की मात्रा बढ़ी रहती है, तापमान भी घटे रहते हैं, वायुमंडलीय दाब की मात्रा क्या होती है तो अधिक होती है। तो इन सभी का कोई इफेक्ट इस पर क्रोनोमीटर पर नहीं पड़ता है। तो क्रोनोमीटर को ही ले जाया जाता है जब नाविक नाविक अपने नाव को समुद्र में चलाते हैं, तो वहाँ पर समय सही समय मापने के लिए क्रोनोमीटर का ही प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला देखेंगे कैलोरीमीटर। अभी हम लोग देखें कैलोरीमीटर, कैलोरी कोलोरीमीटर, कैलोरी नहीं, दोनों के लिखावट में चेंज है, दोनों के शब्द उच्चारण में चेंज है। कैलोरीमीटर जो बनाया जाता है, कैलोरीमीटर तांबे का बनाया जाता है, अभी हम लोग बताए थे। और कैलोरीमीटर से जो है उष्मा की, उष्मा और ताप के विकिरण की माप की जाती है कैलोरीमीटर से। और यहाँ है कोलोरीमीटर। तो कोलोरीमीटर का प्रयोग रंगों की तीव्रता, इंटेंसिटी के मापने द्वारा, मतलब रंगों की तीव्रता जिसको कहते हैं इंटेंसिटी के मापने, मापन द्वारा पदार्थों की सांद्रता का पता लगाने का प्रयोग, लगाने में प्रयोग किया जाने वाला उपकरण है कौन? कोलोरीमीटर। रंगों की तीव्रता के मापन द्वारा पदार्थों की सांद्रता का पता लगाने में प्रयोग किया जाने वाला उपकरण है कौन? तो कोलोरीमीटर। चलिए अगला देखते हैं, देखते जाइए।
अगला है क्रायोमीटर। और क्रायोमीटर से हम लोग क्या करते हैं, तो क्रायोमीटर का प्रयोग मुख्यतः जो किया जाता है, क्रायोमीटर, क्रायोमीटर का प्रयोग एक प्रकार का ये क्रायोमीटर थर्मामीटर है जिसका प्रयोग जो है अति निम्न ताप को मापने के लिए किया जाता है। तो क्रायोमीटर जो है एक प्रकार का थर्मामीटर है और अति न्यून ताप, अति न्यून ताप कहने का मतलब ताप की न्यूनतम इकाई कितना है, तो माइनस दो सौ तिहत्तर है ना, माइनस दो सौ तिहत्तर केल्विन है। और परम शून्य ताप, इसी को एब्सोल्यूट टेम्परेचर भी कहते हैं, माइनस दो सौ तिहत्तर को। तो क्रायोमीटर जो है एक प्रकार का थर्मामीटर है जिसका प्रयोग जो है अति निम्न ताप को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है साइक्लोट्रॉन। साइक्लोट्रॉन क्या है? तो साइक्लोट्रॉन जो है एक प्रकार का कण त्वरक है। साइक्लोट्रॉन जो है एक प्रकार का कण त्वरक है जो आवेशित कणों की गति को बढ़ाने में प्रयोग किया जाता है। जैसे कैटलिस्ट जो है हम लोग देख जानते हैं कि केमिस्ट्री में मतलब रसायन शास्त्र में उत्प्रेरक के रूप में कैटलिस्ट का प्रयोग किया जाता है, मतलब किसी भी रासायनिक अभिक्रिया की दर को कैटलिस्ट जो है बढ़ा देता है। क्या कर देता है? बढ़ा देता है। तो वहां पर कैटलिस्ट का प्रयोग करते हैं। और साइक्लोट्रॉन का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो साइक्लोट्रॉन का प्रयोग करते हैं वहां पर जब कोई कण जो है कि गति को बढ़ाने की आवश्यकता हो, मतलब एक प्रकार के कण त्वरक है जो आवेशित कणों की गति को बढ़ाने में प्रयोग किया जाता है, मतलब उसकी गति को और तीव्र कर देता है कौन? तो साइक्लोट्रॉन। मतलब पहले धीमी गति से चल रहा है और जब साइक्लोट्रॉन लगा देंगे तो वो जो है उसकी गति क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो साइक्लोट्रॉन जो है एक प्रकार का कण त्वरक है जो आवेशित कणों की गति को बढ़ाने में प्रयोग किया जाता है। चलिए, तो ये एक मापक यंत्र है जो आवेशित कणों की गति को बढ़ाने का काम करता है। चलिए, क्रेक्सकोग्राफ, क्रेक्सकोग्राफ, क्रेक्सोग्राफ क्या है? तो क्रेक्सोग्राफ जो है यहां पर देख सकते हैं कि पौधे की वृद्धि को मापने वाला उपकरण है। कौन? क्रेक्सोग्राफ। और क्रेक्सोग्राफ का प्रयोग कितनी दर से पौधे की वृद्धि हो रही है इसकी माप हम लोग किसके किसके माध्यम से करेंगे? तो क्रेक्सोग्राफ के माध्यम से करते हैं, है ना, क्रेक्सोग्राफ। चलिए आगे देखते हैं। अगला है डिलाइटोमीटर, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मतलब कम बार आपको देखने को मिलता होगा और ऐसे खास करके कहें तो exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट है डिलाइटोमीटर। तो डिलाइटोमीटर क्या है? तो पदार्थों के आयतन में होने वाले परिवर्तन को मापने वाला उपकरण है। कौन? डिलाइटोमीटर। और डिलाइटोमीटर जब कोई पदार्थ के आयतन, जैसे जल को जब हम लोग जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर हम जमाते हैं तो उसका आयतन क्या हो जाता है? जल का आयतन बढ़ जाता है। लेकिन जब उसी जल को हम लोग गर्म करते हैं, सौ डिग्री पर गर्म करते हैं, तो वो तरल अवस्था में आ जाता है, तरल अवस्था में, तो उसकी आयतन क्या हो जाती है? बढ़ जाती है, घट सॉरी घट जाती है। जब हम उसको बर्फ में बढ़ाएंगे, बर्फ में जब परिवर्तित करेंगे तो आयतन बढ़ जाएगा, और जब उसको हम द्रव के रूप में परिवर्तित करते हैं तो उसका आयतन क्या होता है? घट जाता है। तो पदार्थों के आयतन में होने वाले परिवर्तन को मापने वाला उपकरण है, मतलब कि कितनी जो है, जैसे एक लीटर जल को जब हम बर्फ बनाते हैं तो उसके आयतन में कितना परिवर्तन हुआ और पहले इसका आयतन कितना था, तो उसी का अंतर ज्ञात करने के लिए डिलाइटोमीटर का प्रयोग किया जाता है। चलिए अगला देखते हैं। अगला है डायनेमो। बहुत ही प्यारा और आपके एग्जाम का शुभचिंतक है, बहुत ही ख्याल रखता है और आपको एग्जामों में देखने को मिलते भी होंगे अग्रसर, तो अक्सर देखने को मिलते होंगे। तो डायनेमो, डायनेमो का प्रयोग कहाँ करते हैं? तो यांत्रिक ऊर्जा, यांत्रिक ऊर्जा कहने का मतलब क्या हुआ? तो यांत्रिक ऊर्जा कहने का मतलब गतिज ऊर्जा, मतलब काइनेटिक एनर्जी और potential energy, potential potential energy, इन दोनों को जब मिला दे तो उसी को हम लोग यांत्रिक ऊर्जा कहते हैं। काइनेटिक, काइनेटिक एनर्जी, गतिज ऊर्जा और स्थित ऊर्जा के सम्मिलित रूप को क्या कहते हैं? यांत्रिक ऊर्जा। तो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है कौन? तो ये करता है डायनेमो। यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने का काम कौन करता है? डायनेमो करता है। और इसी के माध्यम से हम लोग जो है अपने वाहनों में डायनेमो के माध्यम से ही अपने वाहनों में लगे बैटरी को चार्ज करते हैं और चार्ज करके उसके ऊर्जा का उपयोग करते हैं। तो डायनेमो बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है। चलिए आगे देखते हैं। अगला है डायनेमोमीटर। पहले था डायनेमो, अभी आया है डायनेमोमीटर। तो डायनेमोमीटर से हम लोग क्या प्रयोग करेंगे? तो डायनेमोमीटर का प्रयोग जो डायनो डायनेमोमीटर का प्रयोग जो करते हैं हम लोग, बल, बल आघूर्ण जिसको टार्क्यू कहते हैं, या शक्ति को मापने वाला उपकरण है। तो डायनेमो कहेगा। तो डायनेमो का प्रयोग करते हैं हम लोग यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलने के लिए, और हम अपने वाहनों में इसका प्रयोग करते हैं। लेकिन डायनेमोमीटर की बात करेगा तो डायनेमोमीटर जो है बल को मापेगा, बल आघूर्ण को मापेगा या शक्ति को मापने वाला उपकरण है। तीन, बल, बल आघूर्ण या शक्ति को मापने वाला उपकरण है। कौन? डायनेमोमीटर। तो कंफ्यूज मत करिएगा आप, बहुत ही कंफ्यूज करके ऐसा दिया जाएगा आपको कि डायनेमो का प्रयोग और डायनेमोमीटर का प्रयोग। डायनेमोमीटर ऐसा नहीं लगे आपको कि ये डायनेमो ही से ही संबंधित है, नहीं। तो डायनेमोमीटर का प्रयोग किया जाता है बल, बल आघूर्ण या शक्ति को मापने में इसका प्रयोग किया जाता है। किसका? डायनेमोमीटर का। चलिए अगला देखते हैं। अगला है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ इसका प्रयोग ईईजी, और ईईजी जो है जब किसी व्यक्ति के मस्तिष्क में चोट लग जाता है, जब किसी व्यक्ति के मस्तिष्क में किस आ, किसी भी चीज़ से चोट यदि लग जाता है तो वहाँ पर हम लोग को डॉक्टर जो है हम लोग को ईईजी कराने की सलाह देते हैं कि आप ईईजी एक बार कर लीजिए कि कहाँ पर ब्लड क्लॉटिंग हो रहा है या कहाँ क्या हो रहा है, इसकी पता हम लोग ईईजी के माध्यम से ही हम लोग को लगता है। तो ईईजी का प्रयोग जो है मस्तिष्क की विद्युतीय गतिविधि को मापने में इसका प्रयोग किया जाता है। किसका? इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ। किसका? इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफ का प्रयोग मस्तिष्क की विद्युतीय गति को मापने के काम में लाया जाता है। और जब किसी व्यक्ति को चोट लग जाता है तो उसी को हम लोग ईईजी कराने की सलाह देते हैं और डॉक्टर भी देते हैं, हम लोग ही नहीं सभी लोग। चलिए आगे देखते हैं। अगला इलेक्ट्रोमीटर। इलेक्ट्रोमीटर का प्रयोग कहाँ करेंगे? तो मेरे प्यारे साथी इलेक्ट्रोमीटर जो है विद्युत आवेश, क्या? विद्युत आवेश या विद्युत विभवांतर का मापन करने वाला उपकरण है। कौन? इलेक्ट्रोमीटर। विद्युत आवेश, विद्युत आवेश को भी मापेंगे हम इलेक्ट्रोमीटर से, और विभवांतर, विभवांतर को भी मापते हैं हम लोग किसके माध्यम से? तो इलेक्ट्रोमीटर से। और विभवांतर का ऐसे मात्रक क्या होता है? वोल्ट होता है। और विद्युत आवेश का ऐसे मात्रक कूलम्ब होता है, ये भी याद रखिएगा। तो इलेक्ट्रोमीटर का प्रयोग विद्युत आवेश या विभवांतर का मापन करने में इसका प्रयोग किया जाता है इलेक्ट्रोमीटर का। चलिए आगे देखते हैं। अगला है इलेक्ट्रोस्कोप। इलेक्ट्रोस्कोप से क्या करते हैं? अभी हम लोग देखें यहाँ पर, यहाँ पर देखें इलेक्ट्रोमीटर और यहाँ है इलेक्ट्रोस्कोप, इन दोनों में कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए आपको। तो इलेक्ट्रोस्कोप का प्रयोग कहाँ करेंगे? तो किसी निकाय में विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए इलेक्ट्रोस्कोप का प्रयोग करते हैं कि इसमें कौन सा पॉजिटिव चार्ज या नेगेटिव चार्ज, कौन सा आवेश प्रवाहित हो रहा है, इसका पता हम लगाते हैं किसको, किसके माध्यम से? तो इलेक्ट्रोस्कोप के माध्यम से। किसी निकाय में विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता चलता है किसके माध्यम से? तो इलेक्ट्रोस्कोप के माध्यम से। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट उपकरण है, बहुत ही इंपॉर्टेंट मापक यंत्र है। कौन? इलेक्ट्रोमीटर। और इलेक्ट्रोमीटर का प्रयोग हम लोग करते हैं किसी निकाय में विद्युत आवेश की उपस्थिति का पता लगाने के लिए। चलिए देखते जाइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट आपको सारे प्रश्न देखने को मिलेंगे आज। और इस पर जितने भी तरह के प्रश्न बनेंगे जो विगत परीक्षाओं में पूछे गए हैं उसको भी हम लेकर आएंगे आपके लिए। तो आप ध्यान से केवल मेरे साथ बने रहिए मेरे प्यारे साथियों। चलिए, यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करते रहिए और दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए, इतना ज़रूर मदद करिए। चलिए आगे बढ़ते हैं।
तो आगे नहीं, इतना ही आज ये 25 प्रश्न, 25 तरह के मापक यंत्र के बारे में हम लोग आज जाने डिटेल से। तो पच्चीसों के बारे में आप रिवीजन करिए और यदि आपको समझ में आया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। यदि कोई परेशानी हो तो भी लिखिए, क्या हमको इसमें सुधार करनी चाहिए और क्या इसमें और ऐड करनी चाहिए। तो इन सारी बातों को आप ज़रूर हमारे कमेंट बॉक्स के माध्यम से लिख सकते हैं। चलिए आज हम लोग पच्चीस ही मापक यंत्र के बारे में सीखे हैं। इसके अगले आने वाले वीडियोज में भी और ये पार्ट वन है और एक और पार्ट लेकर आएंगे और उसमें हम इसको ख़त्म करेंगे। लगभग उसमें भी 25 से 30 ये मापक यंत्र के बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। बहुत ही exam point of view से जो इम्पोर्टेंट होगा। तो यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए और दोस्तों को शेयर करना ना भूलिए। चलिए आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए आप सभी को एक बार फिर से प्यार भरा नमस्कार, धन्यवाद।